तो वीडियो शुरूब से पहले मैं बता दो कि यह वाली वीडियो हने वाली माइनकराफ्ट हेलमेट इंचेंडमेट के उपर जिसमें कि मैं आपको बताऊगा कि बेस्ट इंचेंडमेट के लिए और साथ ही जो इंचेंडमेट को आपको बताने वाला हो वो दोनों वर्जन से मोचुत होगी जो कि यह माइनकराफ्ट बेड्रोग और माइनकराफ्ट जावा एडिशन और इसे के साथ आप इन इंचेंडमेट को यूज कर सकते हो अगेंस्ट वीडर एंडरेगन और अगर पूरा देखना होगा और आपको कंप्लीट इंफोर्मेशन मिलने वाली है यो वाटस अप गाइज हर्चारण स्वागत आप लोगों को आई को और नई वीडियो में तो आज की स्वाली वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं हेलमेट के लिए सबसे अच्छे तो माइंक्राफ्ट की माइंक्राफ्ट रेलेटेड वीडिएज आपको यहां पर देखने को मिलती है जिसमें क्या थ्यूसित में क्या आते माइंक्राफ्ट टूट्रियुल्स कुछ चीज अगर आपको डूढनी है फिर मॉद्स डाउम लूड या पर आपको पहाम माईना या फिर इस्टार्टर धosure उसके साथ बहुत शारी सीरीज में огрards और आप लोग देखा और आप अगर आप लो bet बताने वालों best enchantments आपके helmet के लिए और अगर आपको नहीं पता कि आपकी sword या फिर किसी भी टूल में सबसे चेंट में कौनसी होती है तो आप आई बटन पर क्लिक करके पूरी series देख सकते हो जिसमें कि मैंने आपको एकडम deeply जाके explain किया है कि आप कैसे यार अपनी जो sword यार बाकी सारे tools को betters बना सकते हो जैसे कि वो और तो काफी सही वीडियो से वो जो मैंने यार prefer करूंगा आपको या फिर suggest करूंगा आपको तो वीडियो शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा आपको वीडियो देखने से प powerful नहीं रहेगा और इतना efficient नहीं रहेगा पुझे दूसरे चीज़ते हैं यह वीडियो सारे वर्जन्स में चलने वाली मतलब कि minecraft के bedrock minecraft java और 1.16 1.14 सारे वर्जन्स में यह वीडियो वर्क करती है और थर्ड बात है कि यह वीडियो पूरी research से बनाई गई है मतलब कि आप आपको मैं gather information नहीं देने वाला मुझे इंचेन्मेंट्स के बारे में पता है हलागी लेकिन फिर भी मैंने cross check करके अच्छे से research की और फिर मैं आपको बता रहा हूँ जो फॉर्थ बात है वो यह है कि आपको description में time stamp देख रहे हैं अगर आपको वहां से skip करना और आपको सिर इंचेन्मेंट्स देखने के कौन से इंचेन्मेंट्स है और आपको मतलब नहीं जाना हो और आप आदा दूरा ग्यान लेके जाने वाले हो तो आप time stamps से skip कर सकते हो और अगर देख सकते हो पूरी वीडियो को देखना बाकि वीडियो को शुरू करते हैं तो without any further do let's start this video with today's video topic perfect enchantments for your helmet चलो भई देख अपने क्या करता है सबसे पहले मैं आप लोगों को बता नहीं को मिलती है और उनका use और उनका मतलब क्या है तो हमें minecraft में total 10 enchantments देखने को मिलती है helmet के लिए और इन सब का मतलब अगर आपको नहीं पता तो अभी मैं आपको बताने वाला हूं तो उन सब में सबसे पहली enchantment है projectile protection अब projectile protection से क्या होता है कि अगर कोई भी mob कोई भी mob से मेरा मतलब यह है कि जो भी mob मतलब की skeletons घास ऐस मतलब कि अगर कोई भी चीज आपके ओपर फेक के मारते ना मतलब hero या फिर fireballs अगर आपके ऊपर कोई भी चीज फेक के मारते तो उसका जो damage है वो radius हो जाए काफी जादा हद तक और जो weather के short से उससे भी आपको काफी कम damage मिलने वाला है तो यही use projectile protection का और यह primary enchantments में तो बिल्कुल मी नहीं आती है जो next और जो next enchantment है वो है fire protection अब आपको इसके नाम से पता चल रहा होगा यह आपको fire से protect करती है मतलब कि अगर आप लोग lava में गिर जाते हो तो काफी सही protection होता है इसका और मैं इसे भी primary enchantment नहीं कहूंगा लेकिन फिर में मैंने आपको मतलब ब है वो है blast protection अब इसके भी नाम से आपको पता चल रहा होगा मतलब कि जो blast protection हो आपको blast उसे protect करते मतलब अगर आपके बास कोई भी explosion हो रहा है तो आप उससे काफी हता का उसका जो damage है वो reduce हो जाएगा मतलब कि अगर आपके बास creeper foot रहा है या फिर काफी सारे TNT जो कि आपक damage enchantment है वो है protection 4 अब protection 4 को मैं primary enchantment कहूंगा और यह primary enchantment है क्योंकि यह जो यह सबसे damage reduce करते हैं मतलब अगर आप लोग लावा में गिर देव या फिर आपको कोई hit कर रहा है या फिर आपके उपर explosion रहा है blast रहा है आपके पास तो सबका जो damage है वो reduce कर देती है और बाकि सार enchantment का ऐसा है कि अगर वो एक चीज़ में माहिए तो दूसरे चीज़ में damage करफी जाता मिलता है लेकिन इसमें इसा नहीं है और काफी सही enchantment है और यह प्राइमरी enchantment है और यहीं मैं आपको सबसे पहले enchantment है जो कि select हुई है primary enchantments के उसमें and next enchantment है वो है mending अब mending तो यह पर एक common enchantment है क्योंकि आप इसे किसी भी टूल में लगा सकते हो आप इसका आपको मतलब अगर नहीं पता तो मैं बता दू इसका मतलब यह है कि अगर आप किसी भी मोब को है और किसी भी form में अगर आपको XP मिलती है और अगर वो XP और अगर आपने यह armor पहन रखाए तो हो Unbreaking Unbreaking का मतलब यह कि अगर आप मतलब आपके जो तूल है उसकी जो ability होगी वो तीन तीन level तक बढ़ जाएगी इसकी maximum level 3 तक है और काफी ज्यादा नाइम तक यह आपका tool है वो चलने वाला और इसके ability बहुती कम खतम होगी और आपको इसे repair करने की जरुद काफी कम बढ़ने वाली है और अब मैं टूल ले लेता हूं मतलब अपना helmet ले लेता हूं और नेक्स इंचिनमेंट हो है एक्वा affinity तो काफी लोग confusion मिलते कि क्या मतलब होता है तो आप अच्छे सोन लेना एक्वा affinity का मतलब यह होता है कि आप अगर पानी में हो और अगर कोई भी ब्लोक को तो कि पानी में अगर कि सीवी ब्लोक को तोड़ो गई तो आपकी।šंकि जो मां इस पीड़ तक बढ़ जाएगी और जो नेक्स्ट इंचर्मेंट है वो है थ्रोंस 3 अब थ्रोंस 3 से क्या होगा ना कि थ्रोंस का मतलब होता है काटे और अगर आपके ऊपर कोई भी मोब अटेक कर रहा है फिजिकली लाइक जॉम्बी हो गए और या फिर विदर स्केलेटन्स हो गए अगर कोई भी ऐसा मोब आपके ऊपर अटेक कर रहा है तो उससे क्या होगा कि उसको भी डेमेज मिलने वाला है तो यहीं मतलब एक फ्रोंस का और इसके में लेवल 3 तक होती है और नेफ्स इंचर्मेंट है वो है डेफ्ट स्राइडर से क्या होता है कि अगर आप लोग पानी में हो तो यह क्या करता है कि आपकी जो स्पीड है उसे काफी जादा बढ़ा देता है मतलब कि एक तरह से आपके पीछे नाइट्रो लगा देता है यह इसका यूज है और यह सिर्फ हेलमेट में लगता है और आपको सही इंचर्मेंट है अपने हेलमेट में और जो नेक्स इंचर्मेंट है वो है अब इसके नाम से आपको पता चल रहा होगा कि यह आपके पानी में सांस दिलने की जो शमता उसे बढ़ा देगा और काफी सई इंचेंट्मेंट है यह बाकी मैंने आपको सारे इंचेंट्मेंट्स का मतलब बता दिया है आपके मतलब अच्छे से सामज़ गया होंगे तो मैं इंचेंट्मेंट्स बता देदा हुँ जो कि आप दूसरे टूल या फिर आर्मर में लगा सकते हो सबसे पहली common machin learn Dodge जिसा कि आप किसी भे टूल में लगा सकते हो और इसका मतलब मैंने आप भी में आप निचने में में जे बिद्फरा है इसे भी आप किसी भी बी टूल या आर्मर में लगा सकते में आपको बता दू को आप एक बदा धो कि जो आप एक वहुआ हैं उसे आप साथ नहीं लगा सकते मतलब कि आपका जो अप तो आप को इसे बैक इंचेनमेंक लगा सकते हो तो आप कोई से पोश्ट पूच अगांगा तो मैं एक वांफिनियर्टी लगांगा या फिर डिपेंड करता है सिच्चुएशन पर मैं इसमें तो आपको नहीं बता सकता है लेकिन हाँ मेरी मालों तो एक पाप यह लगा सकते हो और जो नेक्स्ट इंचर्मेंट थी वह थी थ्रोंस तरी जो कि मैंने लगा लिए और इसका बतलब मैंने आपको बता दिया इससा है कि हम ज में वाला है कमस सारी चीज़ों से तो एक चोटा सारी रृप में आपको देजलो ओको विजी तो इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि माइन्ट heeft के लिए टॉ तनी हिंचने में प्यूति है और सब का मतलब में प्राइमरी हलमेट होने वाला है अपका तो मैंने आपको बताया और चेलियों को एक छोटा सा रीकेब दे दिया और I hope है पूप आप लोग अच्छे से समझ गी होंगे इस वीडियो में जितना वी मैंने अपको बताया है और आप को confusion नहीं होने वाली अगर आप लोगों नहीं वीडियो अच्छे से सांती से देख लिए होगी और अगर आप लोगों को नहीं पता तो मैं माइनक्राफ्ट की और भी इंचेंडमेंट्स के बारे में बताता हूं तो पूरी सीरीस की लिंक है आप पूरी सीरीस देख सकते हो इसमें कि मैंने आपको पताए स्वड़ के इंचेंडमेंट एक्स के इसलिस मातलब साथी है मैंने और फीटर में बाकी के आर्मर्स होगी बताने वाला हूं और काफी सारे चीजह इसे हिए नहीं चाहिए और प्रबभेबली आपको वह नहीं पता होगी तो आपको यह सिर्यस फोलो करनी चाहिए मैं आपको हाइली रिकमेंट करूंगा और अगर आप लोगों को इसी वीडियो से और देखने तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो बाकि मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए लेट्स प्रेट पोजिविटी